नमस्ते दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि गुटनों के दर्ध से अगर आप परिशान हैं तो मेथी के बीच अगर आप इस तरह से इस्तिमाल करेंगे तो आपको गुटनों के दर्ध से जल छुटकारा मिलेगा। दोस्तों भाग दौर भरी जिन्दगी और अन्यमे जीवन शैली के बीच जोडों में दर्द एक आम समस्या बन गई है जिससे बुजुर्ग ही नहीं बलकि जवान भी परिशान है। हमारे घर में मौझूद मेथी के बीच इस गुटनों के दर्द से छुटकारा दिला सकते हैं। चोट लगने के बाद कई दिनों तक गुटनों का दर्द रहता है जो आपको कुछ समय तक या लंबे समय तक परिशान कर सकता है। गुटने में फ्रेक्चर या गुटने पर एक लिगमेंट की तरह चोट लगने से गुटनों में दर्द हो सकता है। गुटनों में संदिशोत, औस्टियो, अर्थराइटिस और गाउट जैसी चिकित्सा इस्तिती में आपके गुटने के पुराने दर्द हो सकते हैं। कई मामलों में शरीर का वजन जादा होने के कारण भी गुटनों में दर्द का कारण बनता है। मर्चता गुटने पर वजन डालने में परिशानी। ये थे दोस्तों इसके कारण। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि गुटनों के दर्द में मेथी का बीच कैसे फायदा करता है। मेथी के बीच कई माईनों में फायदे मन्द होते हैं। ये हमें कई स्वास्तिला प्रदान करते हैं। गुटनों के दर्द से रहत दिलाने से लेकर ये नई माउ के दूद को बनाने में मददगार होता है। आपको बता दें कि मेथी के बीचों में एंटी इंफलमेटरी तत्व होते हैं जो आपके शरीर से सूजन को कम करने का काम करते हैं। इसके साथ ही मेथी के बीच का नियमित रूप से सेवन करने से ये आपके लिवर को भी सुरक्षित रखता है। सरदी के मौसम में मेथी के बीच का सेवन इसलिए फायदे मंद हो जाता है क्योंकि ये आपके शरीर को गरम रखने के साथ ही धंड के कारन होने वाले जोडो के दर्ज से भी छुटकारत दिलाता है। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ गुटनों के दर्ज में मेथी का बीच से आप कैसे रहत पा सकते हैं। उनमें मिला सकते हैं। तीसरा मेथी के दाने को पानी में अंकुर निकलने तक बिगोएं और सुबह इसे पानी के साथ ही खायें। चौथा है अंकुरित मेती के बीजों को अपने सलाज में मिला कर भी खा सकते हैं। दोस्तों इस तरह नियमित रूप से मेती के बीच का इस्तेमाल कर आप अपने गुटनों के दर्शे कुछी दिनों में राहत पा सकते हैं। ध्यान रहे अगर आपको कुछ दिनों तक राहत ना मिले तो आप बिना लापरवाही के तुरान डॉक्टर से संपर करें और इससे संबंदित इलाज कराएं। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी ऐसे ही और हेल्थ के वीडियो देखते रहने के लिए आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।